omshanti. सत्ताईस अक्टूबर की ईश्वर में सबका स्वागत है। परमात्मा पिता कहते हैं, स्नेह की उड़ान द्वारा सदा समीपता का अनुभव करने वाले स्नेही मूर्त भवा, जिसके साथ में स्नेह होता है, प्यार होता है, उसकी याद हमेशा आती ही है। तो परमात्मा कहते हैं, सभी बच्चों में बाप दादा का स्नेह समाया हुआ है। स्नेह की शक्ति से सभी आगे उड़ते जा रहे हैं। स्नेह की उड़ान तन व मन से, दिल से बाप के समीप ले आती है। स्नेह की उड़ान तन व मन से दिल से बाप के समीप ले आती है। तन से समीप ले आती है, हम सेंटर जाते हैं, मधुबन जाते हैं, ब्राह्मण परिवार में रहते हैं, तो स्नेह के कारण तन से हम पहुंच गए। मन से भी हम meditation जब करते हैं, बाबा को याद करते हैं, और दिल से बाप के समीप भावनाओं से मतलब ले आती है। भल ज्ञान योग धारणा में सब यथाशक्ति नंबरवार हैं। हर एक के अंदर अपनी अपनी कैपेसिटी है ज्ञान, बाबा को याद करना और धारणा करने में, लेकिन स्नेह में हर एक नंबर वन है। परमात्मा कहते हैं कि आपका जो दिल का प्यार है मेरे प्रति, उसमें आप सब नंबर वन हो। यह स्नेह ही ब्राह्मण जीवन प्रदान करने का मूल आधार है। अगर प्यार नहीं होता परमात्मा से तो ये ज्ञान भी ना मिलता हमें। स्नेह का अर्थ है पास रहना, पास होना और हर परिस्थिति को बहुत सहज पास करना। हम कहते हैं ना कि प्यार में कोई अगर इंसान डूबा हुआ हो तो वो किसी के लिए कहीं भी कितना दूर भी कहीं दौड़ लगा करके गर्मी सर्दी हर चीज़ को सहन करते हुए, ज़िल्लतें सहन करते हुए आगे पहुंच जाएगा। अगर प्यार नहीं है तो आप एक कदम भी आगे नहीं बढ़ाएंगे उस व्यक्ति के लिए। परमात्मा के लिए हम क्या कुछ सहन करने के लिए तैयार हैं? माया की परीक्षाएं, परिस्थितियाँ, लोगों के लालचन हमारे ऊपर, बुरे शब्द, अपशब्द और कभी-कभी महिमा भी जो कि हमें अहंकार में ले आती है, उनको भी त्यागना। हम परमात्मा के लिए क्या क्या त्याग करने के लिए तैयार हैं? अपने आप से ही हम पूछें ये सब। omshanti.